पुक्तर पुर्देश के सीटा पुर्जनपत के सक्रन ब्लाक के स्यूपुरी गाउं में आजादी के सत्तर साल बाद भी नहीं हुआ था बिद्धुती करणड जिससे गाउं के बिहारी लाल साइथ एक हजार लोगों को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था अपने समदाय की समस्या पर साथ महिने पहले हमने मोजो बीडियो बनाया था मोजो बीडियो बनाने के बाद मैं बीडियो के माध्यम से इस समस्या पर समदाय को संगठित्वा जागरूप करते हुए बदलाव ला पाया दिजली ना होने से हमारा गाव अंतेरे में है साम को सारा सन्नाटा चा जाता है बच्चे की पढ़ाई दिब्डी से करते हैं जिससे बड़िया उजेला नहीं मिल पाता है पढ़ाई के लिए मिट्टी का तेल बाजार से महंगा खरीदना पढ़ता है आज आदी से आज तक हमारे गाव में बजली नहीं आई थे बहुत दिखकते थी बच्चे डिब्डी के अंधेरे में उजेले में पढ़ते थे बाजार से मिट्टी का तेल महंगा खरीदना पढ़ता था पंपंग सेट चलाने के लिए भी तेल महंगा लेना पढ़ता था आप हमारे यहां धाई महिना पहले आप आए फिल्म बनाई फिल्म बनाने से के बाद हमारे यहां बिजली आई आप बच्चे बिजली के उजेले में पढ़ रहे हैं हमारे गाउं में उजाला है, गाउं की लोग बहुत प्रसंद नहाएं, हम लोग भी प्रसंद नहाएं, आपकी संस्ताओं को आपको मैं बधाई देता हूं धन्यवाद। हम लोगों की एक फिल्म बनाए जिससे हम लोगों के गाउं में बिजली आई और अब हम लोग दिब्बी के बजाए बिजली के उजाले में पढ़ते हैं और हम पढ़ने वाले लोगों को बहुत खुशी है और आप लोगों को तथा आप लोगों की संस्ता को हम बहुत बहुत मैं चाहता हूँ कि मैं ऐसे ही अपने समधाय की समस्याओं को उठाता रहूं उनको संगठित्व अजागरूख कर उनकी समस्याओं पर समाधान लाता रहूं मैं हरिशंकर उत्तर प्रदेश के सीता पुर्जनपर से इंडिया अनाट के लिए